आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, मैं हूँ अमन गुप्ता और दोपहर एक बजे तक की बड़ी खबरें देश दुनिया से समेट कर आपके लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देश में कोरोना के नए मामलों का हर रोज रिकॉर्ड टूट रहा है। पिछले 24 घंटे के अंदर अठहत्तर हजार तीन सौ सत्तावन नए मामले सामने आए और 1045 लोगों की मौत हुई। अब देश में कुल मरीजों का आंकड़ा सैंतीस लाख उनहत्तर हजार से अधिक हो गया है। इसमें छियासठ हजार तीन सौ तैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। राहत की खबर यह है कि कोरोना से अब तक 29 लाख से अधिक मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि एक्टिव केस की संख्या 8 लाख से अधिक है। कोरोना के सबसे अधिक मामले महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु से आ रहे हैं। इन पाँच राज्यों से ही करीब 50 फीसदी मरीज सामने आए हैं। सुशांत सिंह राजपूत केस में सीबीआई जांच का आज तेरहवां दिन है। सुशांत सिंह के पिता के के सिंह के वकील विकास सिंह ने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में लगातार हो रहे डेवलपमेंट और कानूनी पहलुओं पर सुशांत की बहनों से बात हुई है। विकास सिंह सभी से बातचीत करने के बाद आज शाम करीब छह बजे से सात बजे के आसपास प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बाद अब तृणमूल कांग्रेस ने भी फेसबुक प्रमुख मार्क जकरबर्ग को चिट्ठी लिख दी है। टीएमसी ने आरोप लगाया है कि फेसबुक भाजपा के पक्ष में काम कर रहा है। टीएमसी से पहले कांग्रेस की ओर से भी मार्क जकरबर्ग को चिट्ठी लिखकर यही मसला उठाया गया था। 14 सितंबर से मानसून सत्र की शुरुआत होनी है, लेकिन अभी से ही सरकार और विपक्ष के बीच आर पार की जंग तेज हो गई है। कोरोना काल में हो रहे संसद के सत्र में प्रश्नकाल शामिल नहीं है, ऐसे में विपक्ष की ओर से लगातार कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं। कांग्रेस सांसद शशि थरूर से लेकर टीएमसी के नेताओं ने सरकार को इस मसले पर घेरा है। थरूर ने इस मसले पर ट्वीट किया कि मैंने चार महीने पहले ही कहा था कि मजबूत नेता महामारी को लोकतंत्र को खत्म करने के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। संसद सत्र का नोटिफिकेशन ये बता रहा है कि इस बार प्रश्नकाल नहीं होगा। हमें सुरक्षित रखने के नाम पर यह कितना सही है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और बिहार में भारी बारिश और बाढ़ से लाखों लोग तबाही झेलने को मजबूर हैं। इस बीच मौसम विभाग ने राजस्थान समेत उत्तर और दक्षिण भारत के कई राज्यों में बारिश की संभावना जताई है। विभाग के मुताबिक राजस्थान, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, असम, मेघालय और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। भारत में सड़क दुर्घटनाओं के आंकड़े डरावने हैं। यहाँ पर हर घंटे सड़क हादसे में 18 लोगों की मौत हो रही है, जबकि देश में हर 60 मिनट में सड़क हादसे रिपोर्ट किए जा रहे हैं। इन आंकड़ों को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी ने जारी किया है। एनसीआरबी के मुताबिक देश में साल 2019 में चार लाख सैंतीस हजार तीन सौ छियानवे सड़क दुर्घटनाएं हुई। इन हादसों में एक लाख चौवन हजार सात सौ बत्तीस लोगों की मौत हुई, जबकि चार लाख उनतालीस हजार दो सौ बासठ लोग घायल हुए।
भारत और चीन में जारी सीमा विवाद के बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह रूस की तीन दिवसीय यात्रा पर मॉस्को के लिए रवाना हो चुके हैं। वो अपनी यात्रा के दौरान शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ के रक्षा मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेंगे। राजनाथ सिंह ने ट्वीट करते हुए कहा, मॉस्को के लिए जा रहा हूँ। मैं द्वितीय विश्व युद्ध में जीत की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में शंघाई सहयोग संगठन, सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन और सीआईएस सदस्यों के रक्षा मंत्रियों की संयुक्त बैठक में इस यात्रा के दौरान हिस्सा लूँगा। शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी शंघाई सहयोग संगठन के समूह में भारत, रूस, चीन, कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और पाकिस्तान शामिल हैं। मधुमक्खी में पाए जाने वाले जहर से एग्रेसिव ब्रेस्ट कैंसर का इलाज हो सकता है। एक रिसर्च में पता चला है कि मधुमक्खी का जहर एग्रेसिव ब्रेस्ट कैंसर सेल्स को कम समय में नष्ट कर देता है और शरीर के अन्य स्वस्थ सेल्स को बहुत कम नुकसान पहुंचाता है। Harry Perkins Institute of Medical Research and the University of Western Australia के रिसर्चर्स ने ये स्टडी की है। पाकिस्तान ने अपने देश में पाँच डेटिंग ऐप्स बंद कर दिए हैं। पाकिस्तान टेलीकॉम नियामक संस्था पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी यानी पीटीए ने कहा है कि ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स दर्शकों को कथित रूप से अनैतिक कंटेंट परोस रहे थे और बार बार चेतावनी के बावजूद इन ऐप्स ने अपने प्लेटफॉर्म से इस कंटेंट को नहीं हटाया। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक पाकिस्तान ने जिन डेटिंग ऐप्स को बैन किया है, उनमें टिंडर, टैग्ड, स्काउट, ग्राइंडर और से हाई शामिल हैं। ये ऐप ऑनलाइन डेटिंग की सुविधा देती हैं और वीडियो की लाइव स्ट्रीमिंग भी करती हैं। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से जल्द से जल्द पचास हजार टन यूरिया फर्टिलाइजर उपलब्ध कराने के लिए कहा है। नेपाल में यूरिया की भारी किल्लत हो गई है, जिससे किसान परेशान हैं। कोरोना वायरस के बाद हुए लॉकडाउन की वजह से भारत से भी यूरिया की आपूर्ति बाधित हो गई है। तो ये थी देश विदेश से तमाम खबरें पाँच मिनट में। अमन गुप्ता के साथ थे आप। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।